नमस्का आज हम लोग जानने की कोशिस करेंगे एड्रेनल मेडूला के बारे में कि एडुनल मेडूला क्या होती है और इनके द्वारा कौन से हर्मोन से क्रीट कीए जाते हैं और उस हर्मोन के इंबैलेंस हो जाए हुमारे बॉडी में क्या परसानी आ जाएंगी पिछली ख्लास में लोगों ने adrenal gland के बारे में डिस्कस किया, जहां यह बताए गया कि adrenal gland के दो पार्ट होती है एक का नाम देते हैं adrenal cortex और दूसरे का नाम देते हैं adrenal medulla वहाँ पिखना लोगों ने adrenal cortex के बारे में जान लिया था जब उसे हम discuss कर रहे थे मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैं proper तरीके से आपको इस point को explain नहीं कर पा रहा हूं और इसलिए हमने अचानक ही उस video को stop कर दिया था कि हम बाद में उसे record करेंगे आज हम लोग उसी topic को आगे बराते हैं और जो topic रहे थी उसे आज हम लोग cover करेंगे इस class में और वो जो topic रहे थी वह हमारा था that was the adrenal medulla or imbalance of the hormones secreted by the adrenal gland सबसे पहले हम adrenal medulla के बारे में जानते हैं हम लोग याद करें कि medulla word जो बना है वो word आया है middle से middle का मतलब बीच में या inside तो adrenal gland का वो part जो center में है या बीच में है उस part को हम नाम देते हैं it is the adrenal medulla और जो adrenal medulla का जो portion है उस adrenal medulla की cells है उनका structure और functions और adrenal cortex का जो cells हैं उनके structure और functions completely एक दूसरे से different हैं दोनों में कोई similarity नहीं है जो outer portion है उसका नाम दिया गया adrenal cortex से और जो inner portion है उसका नाम दिया गया adrenal medulla तो आज हम लोग इसी adrenal medulla के बारे में जानने की कोशिश से करेंगे तो चलिए हम लोग अपने adrenal medulla के जो हर्मोन सीकरीट होती हैं उस हर्मोन को हम नन-essential hormon कहते हैं वहीं पर जह mijn lacリン आडिनल कोर्टेक्स के बारे मेंłos यह कहा गया था कि adrenal cortex के दौर्ध जो हर्मोन सीकरीट होती हैं उसे हम लोग असे हर्मोन कहेंगे essential hormones इसलिए कहते हैं क्योंकि जो adrenal medulla होंगी sorry adrenal cortex होंगी एदि उस hormone का secretion बंद हो जाए या adrenal cortex या adrenal gland को हम body से बाहर remove कर दें तो patient का या person का survivor मुस्किल हो जाती है और person का within few days death हो जाता है इसलिए हम लोग से कहेंगे that are the essential hormones लेकिन जो adrenal medulla के द्वारा hormones से क्रीट होंती है हमारे body को उसके आओ सकता है लेकिन उसके absence में हमारी body में death नहीं होंगी और इसलिए हम इसे कहेंगे it is a non essential hormones अब जो adrenal medulla के hormones का लोग एक नाम दे दिया it is a non essential hormone लेकिन इसी के साथ साथ इसका हम लोग एक और नाम देते हैं that is the emergency hormone मिन से कि जो adrenal medulla के द्वारा hormone सिक्रीट की जाती है वो emergency hormone है emergency hormone का मतलब क्या हुआ जिस सब्सक्राइब करें कि हमारे life में अचानक कोई life threatening situation develop हो जा रही है या हम emotional stress में चले जा रहे है या हम physical stress में है और उस condition में हमारी body अपने कोप नहीं कर पा रही है उसे face नहीं कर पा रही है body उस चीज़ को adjust नहीं कर पा रही है उस condition में adrenal medulla hormones सिक्रीट करती है और यह hormones हमारे body को prepare करता है कि हम emotionally stress condition में है या physically stress condition में है या कोई life threatening situation develop हो गई है तो हमारी body उस life threatening situations को face कर सके और उसमें वो survive कर सके इसलिए हम लोग जो adrenal medulla के hormones होंगे उसका नाम दिया गया it is the emergency hormones अभी जो adrenal medulla के hormones जो emergency hormones है इसको emergency hormones के लावा एक और नाम देते हैं कि यह fight and flight system को stimulate करता है fight and flight system का मतलब क्या हो गया कि वैसा system कि हमारे सामने कोई life threatening condition develop हो रही है या हम emotional stress में है या हम physically stress में है तो उससे fight करने के लिए यह hormone हमें power देता है हमें capacity देता है हमारे अंदर एक body के organs को इस्तों से develop करता है कि हम उस life threatening situations को face कर सके और इसलिए से के नाम दिया गया fight दूसरा word दिया गया flight flight मतलब क्या हो गया कि यदि हम उस life threatening situations को face कर रहे हैं लेकिन हमारी body उसे face नहीं कर पा रही है उस challenge को accept नहीं कर पा रही है चो उस condition में हम वहां से run away या हम वहां से भाग जाते हैं वहां से flight करते हैं उस situation से अपने आपको हम अलग कर लेते हैं इसलिए हम कहते हैं कि जो emergency हार्मोन है जो adrenal gland के दौरा जो hormone secret की जा रही है उसे हमनों नाम देते हैं it is a fight and flight system कि यह hormone हमारे fight and flight system को stimulate करता है ताकि हम अपने आपको survive कर सके अपने आपको save कर रख सके during the life threatening condition अब इस fight and flight system में एक और नाम add किया गया that is the fright means कि जो system है उसका complete नाम होगा fight, fright and flight system fight means से उसे face करना, fright means से भै या डर्ड लगना और flight means वहां से भाग जाना, means से कि जो adrenal glands के द्वारा, adrenal medulla के द्वारा जो hormone secret करेंगी हमारे body को इस तरह से prepare करेंगी कि हम उस life threatening condition से fight करें, यदि हम fight नहीं कर पा रहे है तो हमारे में एक डर आएगी हमें fright होगा वह होगा और हम फिर वहां से flight कर लेंगे वहां से हम भाग जाएंगे तो इसलिए इसका नाम दिया गया fight, fright and flight situation, अब इस fight, fright and flight situation के चलते जो यह adrenal medulla के द्वारा हर्मोन secret की जाती है उससे हम लोग एक और नाम देते हैं अब उस हर्मोन का नाम क्या है तो adrenal medulla के द्वारा हर्मोन और तिसरा नाम दे रहे हैं इस हर्मोन का नाम क्या है तो adrenal medulla के द्वारा जो हर्मोन secret की जाती है उसका नाम है adrenalin and noradrenalin adrenalin and noradrenalin मिंसे adrenalin and noradrenalin है यह हमारे emergency हर्मोन से हैं अब हम लोग पिछले क्लास को थोड़ा से recall करते हैं वह हम लोग ने क्या study किया था कि adrenal gland के अंदर जितने भी zones हैं जितने भी area हैं या जितने भी parts हैं हर एक parts के द्वारा कोई ने कोई हर्मोन secret किया जा रहा है जैसे कि adrenal cortex है तो adrenal cortex में हम लोग थी parts divide किया था और उसका क्या नाम था कि zona glomerulosa, zona fasciculata and zona reticularis यह तीन जोन है जो तीन जोन मिल करके adrenal cortex का formation करती है जो हमारी zona glomerulosa था वो जो हर्मोन secret करता था उसका नाम था mineralocorticoids और mineralocorticoids कब secret होंगी जब एक हर्मोन है angiotensin 2 कि जब वो angiotensin 2 हमारे zona glomerulosa को stimulate करेगा तब वो zona glomerulosa mineralocorticoids या aldoesteron को secret करती थी दूसरा नाम था हमारा zona fasciculata zona fasciculata के द्वारा glucocorticoids को secret किया था और इसके secretion को stimulate करता है ACTH, adrenocorticotropic hormone यह जो adrenocorticotropic hormone है यह pituitary gland से secret होती थी और वो हर्मोन हमारे adrenal gland के अंदर adrenal cortex मेंटर करेंगी और वो zona fasciculata को stimulate करती थी to secreted glucocorticoids, तीसरा पार्थ हमारा zona reticularis, zona reticularis भी ACTH के द्वारा ही stimulate होता था और यह जो zona reticularis है जो ACTH से stimulate करती थी तो इसके द्वारा sex hormone का secretion यह sex hormone के synthesis और secretion की जाती थी, अब आई बारी हमारी adrenal medulla का, तो हम लोग जान चुके हैं कि adrenal medulla के द्वार जो hormone secret हो रही है उसका नाम है adrenalin and noradrenalin और इसका secretion का stimulation है वो stimulation होता है by the sympathetic nervous system कि हमारे body के अंदर sympathetic nervous system है वो sympathetic nervous system adrenal medulla को stimulate करती है और जब sympathetic system इस adrenal medulla को stimulate करेंगी तो उस condition में adrenal medulla, adrenalin और nonadrenalin को secret करेगा जो कि एक emergency hormone है या एक triple F हार्मोन है अब यहाँ पर एक बात का ध्यान gland एक अलग part है दोनों independently work करते हैं जो हमारी adrenalin and noradrenalin है यह adrenalin and noradrenalin दोनों के दोरा secret होती है जो sympathetic nervous system है वो भी adrenalin and noradrenalin को secret करेगा और वहाँ पर भी वह emergency hormone की तरह काम करेंगी और वही sympathetic nervous system हमारे adrenal medulla को भी stimulate करेगा और adrenal medulla भी noradrenaline and adrenaline को secret करेंगे मतलब क्या हुआ कि हमारे body के अंदर जो adrenaline and noradrenaline है दो system के द्वारा secretion दो system के द्वारा synthesize होती है और उनके द्वारा secret होती है एक system होगया sympathetic nervous system और दूसरा होगया adrenal medulla अब यहां confusion नहीं करेंगे कि adrenal medulla इसे कब stimulate कब synthesize करेगी जब इसे sympathetic nervous system stimulate करती है और दूसरा कि sympathetic nervous system independently adrenal noradrenaline का synthesis और secretion भी करती है और दोनों जगह पर यह hormone fight and flight system को stimulate करेगा और यह hormone emergency hormone के रूप में जानी जाएंगे अब दोनों में फर्क क्या है जब यह adrenal medulla के दौरा secret होता है तो हम उसमें यह पाया कि यहाँ पर adrenaline 80% होती है और noradrenaline 20% होंगी लेकिन जब यही hormone sympathetic nervous system के दौरा secret होती है तो वहाँ पर noradrenaline 80% होंगी और adrenaline 20% होंगी तो इस तरह से हम लोगों ने यह जान लिया कि adrenaline और noradrenaline का क्या secretion हो हम लोगों ने इस बात को समझ लिया कि adrenaline medulla दो हार्मोन को secret करती है और उसका नाम है adrenaline and noradrenaline जो कि emergency हार्मोन है या fight and flight system को stimulate करने वाला हार्मोन से अब हम जानेंगे इस adrenaline और noradrenaline का function क्या है यहां पर हम ज्यादा detail इसका study नहीं करेंगे क्योंकि हम ज्यादा details यह study करेंगे तो हमारी जो class होंगे बहुत लंबी हो जाएंगे इसलिए हम लोग यहां पर इसे short में study करेंगे कि adrenaline और noradrenaline का function क्या है अब हमें यह बात clear हो गई है कि adrenaline and noradrenaline emergency hormone है जो fight, fright and flight system को stimulate करता है अब अब just imagine कीजिए कि हम किसी ऐसे situation में आ गए है जहां life threatening condition है तो वहां पर क्या changes हमारे body में आएंगी changes क्या जहाएंगी कि हमारी में हमार्य जो expration है वह fast हो जाएंगी heartbeat है वह भी fast हो जाएगा heart का contraction force है वह भी increase हो जाएंगी हमारी ब्लट pressure है वह ब्लट pressure भी increase हो जाएगा और यह जो सारी की सारी चीज़े increase हो रही है किसके चलते हो एढरिनलीन और noradrenaline के चलते तो सबसे पहला point कि जो adrenaline और non-adrenaline है वो हमारे पूरे body के जो smooth muscles है जो हमारे body के अंदर जितने भी smooth muscles हैं उनके अंदर ये relaxation produce करता है except blood vessels, blood vessels के smooth muscles को relaxation ये नहीं करता लेकिं blood vessels के अलावा body के अंदर जितने भी smooth muscles हैं उन सभी smooth muscles को ये relax करेगा और relaxation करने से क्या होगा कि suppose करें कि lungs के अंदर हमारी सांस से तेज चल रही है मिनसे lungs के अंदर smooth muscles हैं वो relax हो गए, relax होने का मतलब क्या हुआ कि lungs का size है वो size increase हो जाएगा और जब उसका size increase हो जाएगा तो उसके हमारे bronchodilation होगी तो ज्यादा से ज्यादा air हमारे lungs के अंदर enter और जो हमारे rate of respiration है वो rate of respiration fast हो जाएगा, फिर कहा जा रहा है कि हमारे जो GIT है वहाँ पे peristaltic movement होती है, अब यह peristaltic movement क्या है कि GIT के अंदर contraction और relaxation होती है उसे कहते हैं हम लोग peristaltic movement, अब क्या हुआ कि यह smooth muscle relax हो गई, relax होने मतलब क्या हुआ कि GIT का भी smooth muscle है वो भी relax हो होगा, नतीजा होगा कि peristaltic movement जो होगी, वो slow हो जाएगी, अब इसका जो cardiac muscles के क्या effect होगा, हम लोग जान चुके है कि हमारा heart beat increase हो जाता है, मींस यह cardiac muscles को stimulate कर देता है, और stimulate करने से हमारी heart beat होगी, वो heart beat increase हो जाएगी, और जब heart beat increase हो जाएगी, तो जो हमारी heart का force of contraction है, वो force of contraction भी increase होगा, और जब force of contraction increase होगा, तो ज़्यादा blood हमारे arteries और vein के अंदर enter करेंगी, और जब ज़्यादा blood हमारी blood vessels में enter करेंगी, तो हमारी blood pressure है, वो blood pressure से increase हो जाएगी, तो हम लोग ने यह देखा कि जो adrenaline और noradrenaline है, हमारे body के उपर क्या effective produce कर रही है, यह हम लोग ने short म और noradrenaline, lung syndrome के अंदर bronchodilation produce करता है, ताकि rate of respiration भर सके, ज्यादा से ज्यादा air हमारे body के अंदर enter कर सके, cardiac muscles को stimulate करेंगा, ताकि heart beat increase हो जाए, यह contraction force increase हो जाए, और उसे blood pressure increase होगी, और उसने हमारे body के अंदर एक energy आएगी, और हम उस life threatening situation को face कर पाएंगे, और उस life threatening situation में हम वह कर पाएंगे, due to energy produced by this adrenaline and noradrenaline, अब लोगों देखते हैं, कुछ parts मेंगी, जो हाई body के अंदर कुछ parts है, जैसे की spleen है, skin है, arteriol है, इनको यह contract करेगी, और जो blood pressure है, उसे blood pressure को यह increase करेगा, इस तरह से हम लोग ने आज यह study किया, कि adrenal medulla के दोरा कौन से hormone secret होती है, और वो hormone हम हमारे body में क्या function performance है, अब जो next section है, उस section हम लोग यह जानेंगे, कि जो adrenal gland है, सिर्फ adrenal medulla नहीं, जो adrenal gland है, इनके दोरा जो hormones secret हो रही है, यदि उन hormones का secretions ज्यादा हो गया, या उन hormones की secretions कम हो गई, चो हमारे body में कौन-कौन से disease develop पे हो सकते हैं, या कौन-कौन से हमारे body में disorder से आ सकते हैं, वो hormones क्या-क्या है एब रिवाइस कर रहते हैं, कि glucocorticoides है, sorry, हमारे जो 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 जोन na और लास्ट हमारा है Adrenal Medulla, और Adrenal Medulla के दोरा जो हर्मोन शेक्रीट हो रही है, उसका नाम है Adrenaline and Noradrenaline, तो अगले सेक्षन के उन्हों यह जानेंगे, कि इनके अंदर कोई इंबालेंस हो गया, तो हमारे बॉड़ी में उसका क्या disorder डेवलप पे होंगे. हम लोगों ने यह जान लिया कि कौन-कौन से हार्मोन Adrenal Gland के दोरा से क्रेट होती हैं, अब हम लोगों यह जानेंगे कि इन हार्मोन के जो इंबालेंस हो रही है, उससे हमारे बॉड़ी में कौन-कौन से डिजीज डेवलप पे हो सकते हैं, अब देखिए, डिजीज का नाम है Addison's disease, Cushing's disease, Korn's syndrome, Varyalism and Gynecomastia, यहाँ पे लिखा हुआ Adrenaline Varyalism, वो गलास वर्ड लिखा गया है, एक्च्छल वर्ड के हमारा वैरिलिज्म है, मिन्स हमारे बॉड़ी यह अधी Adrenal Gland के हार्मोन के अदर इंबालेंस होंगे, उस कंडिशन में हमारे बॉड़ी में पाच तर disorder develop हो जाएगा और वो disease और disorders का नाम क्या है हमारा Addison's disease, Cushing's disease, Korn's syndrome, Varyalism and Gynecomastia, अब मोलोगिन मैंसे सभी को एक एक करके study करने करते हैं, एक एक करके हले के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, जो सबसे पहला हमारा है, that is the Addison's disease, अब Addison's disease क्या है, Addison's disease के बारे में इसका एक और नाम दिया जाता है, उसे लोग कहते हैं, it is the Adrenal Insufficiency, Addison's disease का ही दूसरा नाम है, Adrenal Insufficiency, एक और नाम इसका दिया जाता है, जो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, स्क्रीन के उपर, उसे लोग कहते है, Adrenal Fatigue, Adrenal Fatigue का मतलब क्या हुआ, कि जो हमार जो Adrenal Gland है, वो proper function नहीं कर रही है, Adrenal Gland काम करते करते ठक गई है, और ठकने से इस क्या हुआ कि जो इनके द्वरा हर्मोन से क्रीट होना था, उसका जो quantity है, या उसके जो amount है, वो से कम हो गई है, और उस conditions में हमारे body के अंदर जो disease या disorder develop होगा, उसे हमनों कहेंगे Addison's disease, ले जो persons Allopathic System को follow करते हैं, Allopathic System को practice करते हैं, वो Adrenal Fatigue World को accept नहीं करते हैं, उनका कहना है कि Adrenal Fatigue नाम का कोई चीज़े नहीं होती हैं, लेकिन जो alternate medicine से, जैसे जो दूसरे आयरवेदिक हैं, होमियोपैतिक हैं और कोई जो पैथी हैं, वो हाँ पे इस Adrenal Fatigue World का using किया जाता है, तो चुकि हम लोग भी Allopathic System को ही follow करते हैं, तो हम लोग भी इस वर्ड का use नहीं करेंगे, हम इसे दो वर्ड यूज करेंगे, कि इसका नाम Addison's disease होगा, या इसका नाम Adrenal Insufficiency होगा, अब जो Adrenal Insufficiency, Adrenal Insufficiency, यहाँ वर्ड है Insufficiency, Insufficiency का मत्दब क्या हुआ, कि Adrenal Gland sufficient amount में Adrenal Hormones को Secret नहीं कर रही है, मजब कि Adrenal Gland है, वो Under Activity है, अब यहाँ पर ठकने वाली बात नहीं है, कि Adrenal Medulla ठक गया, अब और वो हर्मोन को Secret नहीं कर रहा है, यहाँ पर होता क्या है, कि जो Adrenal Medulla होंगी, या जो Adrenal Gland होंगी, उस Adrenal Gland की जो Cells हैं, उन Cells का किसी भी कारण से डेथ हो गया, या किसी भी कारण से डेमेज हो गयी, क्या कारण है, आगे जानेंगे, अब इसी बितना जा लेते हैं, कि Adrenal Gland की जो Cells होंगे, उन Cells की डेथ हो गयी, और उस Cells के डेथ होने से, जो Cells बची हैं, वो कुछ हार्मोन को Secret कर रही हैं, लेकिन उतना एमाउंट व हमें बॉड़ी को आओ सकता है, तब हम कर नाम देंगे, इट इस दा Adrenal Insufficiency या इट इडिशन से डिजीज, अब जो Adrenal Insufficiency है, एक्चुल में ये जो सिम्टम डेवलप होता है, due to, due to decrease in synthesis of cortisol and aldosterol, cortisol and aldosterol, अब जो ये cortisol है, ये cortisol है, this is the glucocorticoids, ये glycocorticoids है, वो हमारा cholesterol है, और जो aldosterol है, वो हमारा क्या है, that is the minerals of cortisol, sorry, मैं फिर्स रिपीट कर रहा हूं, कि जो cortisol है, ये glucose corticoids है, और जो aldosterol है, वो हमारा mineralocorticoids है, मेंसे कि जब बाडी के अंदर glucocorticoids का level and mineralocorticoids का level या दोनों में किसी एक का level भी कम हो गया तो उससे हमारी बाडी में जो disorders develop होंगी उस disease करों नाम देंगे Adrenal Additions Disease या Adrenal Insufficiency, अब यह जो Adrenal Insufficiency या जो Additions Disease हैं, इसको हम कहते हैं कि यह दो तरह की होती हैं, एक कहनों नाम देते हैं Primary Adrenal Insufficiency और दूसरा नाम देते हैं Secondary Adrenal Insufficiency, जो Adrenal, जो हमारी जो Additions Disease हैं, यह Additions Disease दो टैप की होती हैं, एक कहनों कहेंगे Primary, और दूसरा कहेंगे Secondary, अब देखते हैं किस कंडिशन कहेंगे कि यह Primary Additions Disease हैं, और किस कंडिशन कहेंगे कि यह Secondary Additions Disease हैं, यह जी किसी भी कारण से Adrenal Cortex में Damage हो गया, मतलब कि सेल्स का Death हो गया, सभी सेल्स का, कुछ सेल्स का Death हो गया, तो उस कंडिशन में क्या हो गया कि जो Glucocorticoides में जो Cortisol है, और जो Mineralocorticoides में जो Aldoesterone है, उनका जो Synthesis होगा, और उनका जो Secretions होगा, वो Secretions कम हो जाएंगे, और जो Secretions कम हो जाएंगे, तो हमारे Body के अंद का Damage होगा, उसका Region क्या है, उसके लिए तीन Region बताया गया, एक का नाम दिया गया Autoimmune Disease, दूसरा का नाम दिया गया Tuberculosis or Any Other Infection, और तिसरा का नाम दिया गया Adrenal Tumor, अब देखिए, पहला वह वर्ड है, Autoimmune Diseases, Autoimmune Diseases का मतलब क्या होता है, कि हमारी Body के अंदर कुछ ऐसी Antibodies, य अपने ही Cells को Destroy कर रहे हैं, तब हम उस डिजीज का नाम देते है, It is the Autoimmune Disease, वो Body के किसी भी Organ को Effect कर सकते हैं, यदि वो Antibodies या वो Substance है, Adrenal Cortex को Effect करेंगे, तब वहाँ पर वो जो डिजीज डेवलप करेगा, उससे लोग कहेंगे, It is the Primary Additions Disease, जो Autoimmune Disease है, वहाँ जो Antibodies है, या जो Substance है, वो हमारे Adrenal Cortex के Cells को Damage करेंगी, और जब उस Cells को Damage करेंगी, तो Adrenal Cortex proper Glucocorticoids और Minerocorticoids का सिंथेजिस नहीं कर पाएगा, और उससे हमारी Primary Additions Disease डेवलप होंगी, दूसरा कहा जा रहा है कि Tuberculosis, हमालुम है Tuberculosis एक infectious disease है, या कोई भी infectious disease, कोई भी microorganism नहारे Body के अ और वो Adrenal Cortex को Destroy कर रही है, Adrenal Cortex को Effect कर रही है, तो वहाँ पर भी Adrenal Cortex का अंदर Cells का जो Number होगा, वो कम हो जाएंगे, और उससे क्या होगा कि Suficient Amount में Mineralocorticoids और Glucocorticoids का Synthesis और रिलीज नहीं होगा, फीज तीसा पाइंट कहा जा रहा है कि Adrenal Tumor, Adrenal Tumor का मतलब क्या होग और excess growth होने के बाद उन सेल्स का Death हो गया, तो उससे कहेंगे Adrenal Tumor, तो जो यह Adrenal Tumor होगी, तो वहाँ पर भी Sales के Number कम हो जाएंगे, और जब Sales के Number कम हो जाएंगे, तो Mineralocorticoids और Glucocorticoids का Sequestion भी Decrease हो जाएगा, और उससे और Body का अंदर जो Symptoms Develop होगी, उसका अंदो नाम Auto Immune Disease है, या हमारे Body के अंदर कोई Infections है, या Tuberculosis है, या हमारे Body के अंदर Adrenal Cortex में Adrenal Tumor का Development हो गया है, तो लोग ने यह जान लिया कि Primary Adrenal Insufficiency या Primary Adrenal Disease क्या होती है, अब दूसरा करते है, That is the Secondary Adrenal Insufficiency या Secondary Additions Disease, अब देखिए, हम लोग पहले स्टार शुर में स्टडी किया, कि जो हमारे Adrenal Cortex है, और Adrenal Cortex का ऑपउसली जो हमारे जो Glom, हमारे जो Jona Faciculetra है, यह Jona Faciculetra यअगरासी देखेरां में देखिए हैं, कि जो जो Jona Faciculetra है, वो Jona Faciculetra Glukococorticockो Secrets को Secret करता है, और यह Glococortico jetzt को discs Section के क्लिए कौन देखिए feels assiminator करता है, ग्लुकोकोर्टिक्वार्स को सीक्रीशन के लिए कौन इस्टिमिलेट करता है एच ती एच और ये एच ती हैस कहां से तो पिटिउट्री ग्लैंट्स या रही है मतलब क्या हुआ कि यदि किसी भी कारण से एच टी हैच का सीक्रीशन नहीं होगा तो उस condition में जोना फैसिक यू लटा ग्लुको कॉर्टिक वार्ट को सिक्रीट नहीं करेंगी और हमारे बोडी में ग्लुको कॉर्टिक वार्ट की deficiency हो जाएगी और उस deficiency से जो symptoms develop होंगी उस symptoms को लोग नाम देंगे it is the secondary adrenal insuffie cnc या secondary additions disease अब हम लोग इस डाइग्राम से देखने के समझे कोशिश को रहते हैं कि हमारे पास अब देखे हम लोग ने study किया था जो endocrine glands study कर रहे थे है कि pituitry gland एक master gland है और hypothalamus भी master gland है hypothalamus pituitry gland को control करती है और pituitry gland हमारे body के different endocrine glands को control करती है अभी जो pituitry gland है वो ACTH को secret कर रहा है ACTH means adrenocorticotropic hormone अभी जो adrenocorticotropic hormone है इसकी secretion हो रही है pituitry gland के द्वारा वो कब secret होंगी जब hypothalamus CRH को secret करेगा और hypothalamus CRH को pituitry gland में भेजेगा और pituitry gland फिर CRH के response में ACTH को secret करेंगी और वो ACTH एadrenal gland एadrenal cortex में एंटर करेंगी और वहां पर वो glomerula fasciculata को stimulate करेंगी और वो glomerula fasciculata फिर glucocorticoise को synthesize करेगा और release करेगा और जो सारी की सारी mechanism है वो feedback mechanism के द्वारा control होती है एदि suppose करें किसी कारण से CRH का secretion बंद हो गया तो क्या हो गया pituitry gland ACTH को secret नहीं करेगी और जब वो ACTH secret नहीं करेंगी तो हमारी जो adrenal cortex है वो हमारे glucocorticoise को secret नहीं करेंगी किसी की कारण किसी कोई हमारी प्रोपलेम हो गई तो हमारी ग्लुको क्रेटिक नहीं करेंगी या हाइपो थैलमस में कोई प्रोपल्लम हो गई तब भी हमारे glucocorticoise का secretion ब्लोक हो जाएगा और जो यह ब्लोक हो रहा है और उस्टे से जो symptoms develop होंगी उस्टे हमने कहेंगे इस इदा secondary adrenal insufficiency या secondary additional disease अब यहां पर हमारे फ्लोचार बनाए हुआ था अब इसको डाग्राम से देख रहे हैं कि हमारी है और प्रोपलेम को स्कुरिट कर रही है और यहां पर इस तीरं किसि सीप्राइब की सिग्रीशन ब्लोक हो जाएगा तो d centre युअिफर दृण की सिर्ट को सिख्रीशन बंद हो जाएगा तीसरा कराण क्या हो सकता है कि हाइपोधैलमस ब्लॉक हो और इस अभनग तो यह जोओ zwei पैसे हो इस को से करेका तो उसे कहेंगे वह हो असे करेंगे करेंगी तो हम लोगोने यह समझ लिया कि जो एड्रीनल ग्लैंड है फिर्टिजन इंसफिशेंसी नहीं कि होती है एक कर नाम दिया गया प्राइमरी और दूसरे कर नाम दिया या secondary primary किसे चलते हो रहा है due to damage in the adrenal gland और secondary किसे किसे चलते हो रहा है due to damage in pituitary gland और in the hypothalamus हम लोग ने यह जान लिया कि adrenal insufficiency क्या होता है अब हम लोग यह जानने की कोशिश करेंगे कि जो adrenal insufficiency हो गई means कि हमारे body में proper glucocorticoise secret नहीं हुए तो उससे जो हमारे body के अंदर क्या-क्या symptoms developing हो इन symptoms को समझने से पहले थोड़ा समलों अपने background में जाते हैं जो पिछली क्लास में वो ने study किया था कि mineralocorticoise mineralocorticoise में था क्या हो गया एल्डोएस्टेरोन कि हमारे body में जो एल्डोएस्टेरोन है उसका function क्या है उसको recall करें उसका function क्या बता गया था कि जो एल्डोएस्टेरोन है या जो हमारी जो mineralocorticoise है वो sodium के reabsorption को kidney के अंदर nasal tubule के अंदर distal renewable के अंदर यह हमारे स्ोडियम के री absorption को increase करता है वाटर के reabsorption को increase पोटासियम के excretion को increase करता है और hydrogen ion मिनस्ट प्रोटोन के excretion को increase करेगाvalue मिनसे कि जो mineralocorticoise होंगे हमारे blood में любимल्य को maintain करने में में help कर रहा है, potassium को help कर रहा है, maintain करने में help कर रहा है, water को maintain करने में help कर रहा है, और blood के pH को भी maintain कर रहा है, by the acidosis means से, यह हमारे body में alkalosis produce करता है, हमारे blood के pH को alkaline बनाता है, अब किसी कोई person है, उस persons के अंदर addissance disease हो गई, और किसके चलते होई हो, यह वो aldosterone या mineralocorticoids के deficiencies से होगी, नतीजा क्या होगा, कि body के अंदर sodium का reabsorption नहीं होगा, means blood में sodium का level decrease हो जाएगा, potassium का excretion नहीं होगा, तो potassium का level होगा, वो increase हो जाएगा, hydrogen ion means proton का excretion नहीं होगा, तो blood का pH होगा, वो acidic हो जाएगा, यह water का reabsorption नहीं होगा, तो urine का जो flow होगा, वो flow increase हो जाएगा, और जब water का reabsorption नहीं होगा, हमारे body के अंदर जो blood का volume है, वो blood का volume भी decrease हो जाएगा, तो these are the effect of the deficiency of the mineralocorticoids, अब इससे क्या होगा, यह तो हमारे जान लिए कि यह defect होगी, लेकिन हमारे अंदर symptoms के आएगे, हमें कैसे पता चलेगा, कि persons के अंदर mineralocorticoids का, यह aldosterone की deficiency होगी है, यह हमारी effect होगी, अब हम लोग जानेंगे इस effect से मारे body में क्या symptoms develop होगी, तो सबसे पहला symptoms क्या develop होगा, कि जो persons होगे, वो उस person का blood pressure होगा, वो blood pressure बहुत ही कम हो जाएगा, blood volume कम हो गई और blood volume कम हो गई तो blood pressure कम हो गया, body के अंदर sodium का level कम हो गया, जब sodium का level कम हो जाएगा, तो हमारी जो muscles होगी और muscles proper काम नहीं कर पाएगी, muscles की polarization और deep polarization नहीं होगी और muscles के अंदर weakness आ जाएगी, जो muscles होगी और muscles fatigue हो जाएगी, यहीं नहीं जो हमारी जो CNS है उसमें lightheadedness आ जाएगी, हमें dizziness आ जाएगी, अब यहाँ पर दो word आ गया, dizziness and lightheadedness, यह दो word क्या है, dizziness का मतलब क्या हो गया, जाएगा चक्कर आना, मिनसे हमारे, हम के हमें standing position में हम इतना कम वीक हो गया है, कि हमारे सर में हमारे सेनेस में और round rotation हो रही है, तो हुझे कहेंगे हमें dizziness आ रही है, हम चक्कर होके बैर जाएगे या गिर जाएगे, और lightheadedness क्या होगा, कि suppose कि आप lying position में है, या आप sitting position में है, और अचानक आपको stand होना पर रहा है, अचानक आपको ख़रा होना पर रहा है, जो आप अचानक ख़रा होंगे तो उस condition क्या होगा, कि आपके सर में जटका सा लगेगा, और वहाँ पर सर के अंदर रोटेशन होगी, सर के अंदर चक्कर आने लगेगा, और उस condition क्या कहेंगे, it is the lightheadedness, means कि हमारे body के अंदर जब mineralocorticoids की deficiency होगी, तो उस condition में हमारे body के अंदर weakness बर जाएगी, fatigue महसूस करेंगे, इसके साथ साथ हमें salty food खाने का, means नमक वाली चीज़े खाने की एक्छा जादा होगी, क्योंग जादा होगी, तो हमारे body के अंदर sodium की कमी हो रही है, तो हमारे body demand करेंगे, कि हमें और sodium चाहिए है, और हम और salty food के लिए crave करेंगे, salty food के लिए demand करेंगे, तो these are the symptoms of the deficiency of the mineralocorticoids है, या कर सकते हैं, these are the symptoms of the adrenal insufficiency, अब जो दूसरा हार्मोन है, that is the glucocorticoids, suppose करें कि हमारे body के अंदर glucocorticoids की deficiency होगी, क्या होता है था, कि mineralocorticoids की deficiency हो सकती है, glucocorticoids की deficiency हो सकती है, या दोनों की deficiency हो सकती है, अब हम लोगों ने ये तो जान लिया कि mineralocorticoids की deficiency होगी, तो क्या-क्या हमारे body के अंदर changes जाएंगे, और उससे क्या हमारे body में symptoms से develop होगी, अब हुनों जानने के कोशिश करेंगे कि जो glucocorticoids है उसकी deficiency हो जाएगी तो क्या होगा अब फिर हम recall करते हैं कि glucocorticoids का function क्या था हम उन्हें क्या study किया था ग्लुकोवाइड ही मनाएग ग्लुकोज से कि जो glucocorticoids हैं वह हमारे बॉड़ी के अंदर कार्वोहाइड्रेट के metabolism को regulate करती हैं जो क्लॉक्स कार्वोहाइडरेट बॉड़ी के अंदर होता है उसको वह glucose के form में कनवर्ड करती हैं ताकि हमारे बॉड़ी उस glucose को करके energy को produce कर सके अब सब्सक्राइब करें कि बॉडी में ग्लुको कॉर्टिक वार्ज की deficiency हो गई मिन से कि बॉडी के अंदर कार्बो हाइड्रेट तो मौझूद है लेकिन वो कार्बो हाइड्रेट glucose में कनवर्ट नहीं हो रहा है और जब वो जा हमारे बॉडी के अंदर कर्बो हाइड्रेट है तो हमेद भुख महसूस नहीं होगी हमारे बॉडी में sufficient कर्बो हाइड्रेट है हमाई G.I.T. और कर्बो हाइड्रेट का डिमांड नहीं करेगा भूख नहीं लगेगी मिन से हमारे appetite का loss हो जाएगा इससे कहेंगे loss of appetite और सपोज करें कि हमारी loss of appetite हो गई और हम भोजन करते जा रहे हैं तो नतीज़ा क्या होगा इसके अलावा हमारे बॉड़ी में एनर्जी नहीं नहीं लग रहे हैं और हमारे बॉड़ी में डायरिया या कॉंस्टिपेशन डेवलप हो रहा है और हम नौजिया और वोमिटिंग फिल कर रहा है इसके अलावा हमारे बॉड़ी में एनर्जी नहीं है तो हम टाइर नेस मिंशाव उपर करेंगे यह यह लावा हमारे बॉड़ी में वेट लॉस हो जो muscles हैं उस muscles को एनरजी नहीं मिलेंगी तो muscles के अंदर pain होगा हम version करते जा रहे हैं गी को आफ सकता नहीं वोजन का तो abdomen के अंदर pain होगा abdomen में दर्द होगा जो born होगी born में भी problem आ जाएंगे Crunch करते हैं पहला पहला पता गया कि loss of appetite दूसरा कहा गया कि दिसेंट्री या डाइरिया कॉंस्टिपेशन होगा तीसा कहा गया नॉजिया वोमेटिंग होगा चौता क्या कहा गया कि मसब जो एपडॉमेन है एपडॉमेनल पेन स्टार्ट हो जाएंगे और जो बॉदी का इनर्जी नहीं मिल रही है उस कनिशन में टाइडनेस कि जो स्कीन का यूनिफॉर्म कलर होगा वो यूनिफॉर्म कलर उसका चेंज हो जाएगा कहीं का कलर डार्क है और कहीं का कलर लाइट हो जाएगी तो दीज आर दो सिम्टम्स अब दा एडिसंस डिजीज दू टू डफिशेंसी अब दा ग्लुको कॉर्टिक कॉर्ट अब यह आघर सकते हैं और बॉटिक अंदर दोनों की कम होज गी तो क्या होगा सारे सिम्टम्स को हम एक साथ कंम्बाइन कर लेंगे कि हमाएं बॉडई के अंदर जिजि नौजिया होगा वमेटिंग होगा एबडामिनल पेन होगा ब्लाडट प्रेम्ट प्रेसर कम होज जाएगा औ को हम लोग एक और नाम देते हैं that was the emergency हार्मोन की इसे हम पहले क्लास में पहले थे कि दो दोनों हार्मोन है और emergency हार्मोन है कि इस हार्मोन की हमारे बॉड़ी में अब हम लोग इसी सिम्टम को इस डाइग्राउं से समझने की कोशिश करते हैं कि परसन महसूस करेगा डिजीनेस महसूस करेगा लाइट हेड़नेस महसूस करेगा यहां पर सिम्टम से दोनों कम ने कंबाइन कर लिया क्रेव करेंगे हमारी ब्लाड प्रेशर होगी और ब्लाड प्रेशर कम हो जाएंगी एपय्टाइट लॉस्ट नहीं लगएगा सकीन के अंदर पिगमेंटेशन हो डाइरिया या कॉंस्टिपेशन डेवलप हो जाएगा एबिडॉमिनल पेन डेवलप हो जाएगा वेट लॉस होगा मसल्स के अंदर दर्द होगे अब इसी एडिसंस डिजीज के साथ एक और वर्ड एटैच है उससे हम लोग कहते हैं एड्रीनल क्राइसिस मतलब कि जो यह के और हेड्रीनिशन देनाव देंगे एड्रीनल क्राइसिस का थिज्टम से थिंक पर हाइपोइज का लेवल कम हो गया है अदे तरिया भी होगा और अधिया डिवलप हो रही है बॉडी के अंदर और हम उसे का ट्रीटमेंट नहीं कर रहा है तो उसका नेट रिजल्ट आएगा दिदर डेफ आफ दा पैसेंट है तो हम लोग ने यह जाना कि एडिसंस डिजीज क्या होती है अब हम लोग आते हैं डूसरे जौन करण से हमारे बॉडी के अंदर हार्मोन का श्रीक्रिसन से ज्याद हो गया मिस्टर्ट जाद हो गया का बहुत ज्यादा रोल नहीं होता में रोल होता हमारा ग्लुको कॉर्टिक वाइट्स का कि बहुत ज्यादा हो गया तो उस कंडिशन में क्या होगा कि हमार बॉली के इंदर जो सिम्टम से डेवल लप होंगी उसका लोग नाम देते हैं इती दा कुसिंग से कि हम लोग वहां पर जाने किस रीजन से डेवल रही थी अब जानेंगे किस रीजन से कुसिंग्स डिजीज डेवलप होगा कि हम रेगुलर्ली बहुत लंबे समय से एक्सेसिव फीजिकल कर रहे हैं जैसे माल यह कि हम एक्सराइज कर रहे हैं और उस कंडिशन में क्या होता है कि हमारे बॉड़ी के अंदर ग्लुको कॉर्टिक रिक्वार्मेंट बढ़ जाती है और हमारी जो एडिनल ग्लैंड है उस तरह से एडजेश्ट हो जाएंगे कि ज्यादा ग्लुको कॉर्टिक रिक्वार्ट को सिक्रीट करेंगी और जब वही जिए बहुत लब्मे समय तक चलता रहेगा मतलब कि जो फीजिकल एक्सराइज है या फीजिकल वर्क है या फीजिकल एस्ट्रेस है बहुत लॉंग डिशन से चलता रहेगा तो एडिनल ग्लैंड कि हम बहुत लब्मे समय से एंग्जाइटी में हैं चिंता कर रहे हैं किसी बात के बारे में सोचे जा रहा है को उसका कोई सॉलूसन नहीं मिल रहा है फिर भी हमाई दिमागी त्वार पर हम परशान है अब हमें मालूम है कि हमें किसी चीज़ को सोचते हैं मारे जो ब्रेन कर गया कॉर्क करता है उसके लिए भी एनर्जी क्या हो सकता होती है और वह एनर्जी कहां मिलती है गुलकोजस से मिलती हैं अब उस ग्लकोज के एनर्जी को फुलफिल करने के लिए हमाई जो adrenal gland नहीं तो adrenal cortex है वो gluco cortical secretion को increase कर देगा एधि वो emotional stress बहुत नम्मे समय तक चलता रहा तो हमाई जो adrenal cortex होगा वो इस तरह से monitor या इस तरह से उसकी conditioning हो जाएगी कि और continuously gluco cortical secretion ज्यादा करता रहेगा इवन in absence of the emotional stress तो उस condition में जो symptoms develop होंगी उससे लोग क्या कहेंगे इट इस्टेडी किया था कि जो hormones होते हैं वो दो तरह की होते हैं एक का नाम दिया गया था proteinus hormones और दूसरे का नाम दिया था इस्टेरोइडल हर्मोन तो जो हमारी adrenal gland है या adrenal cortex है इस adrenal cortex के द्वारा जो हर्मोन secret की जाती है वो इस्टेरोइडल हर्मोन है हम सभी को मालूम है कि हम जो डॉक्टर्स या जो medical practitioners है इस्टेरोइड से prescribe करते हैं बहुत सारे disease में उस disease को control करने के लिए यदि किसी patient को यह इस्टेरोइड ड्रग बहुत high dose में दिया गया और लंबे समय तक दिया गया तब उस condition में हमारी body को ऐसा महसूस होगा कि हमारी body को एस्टेरोइड की ज्यादा हो सकता है और जो adrenal gland होंगी वो इस्टेरोइडल हार्मोन के secretions को इंक्रीज कर देंगी अब हमने एस्टेरोइडल ड्रग तो बंद कर दिया लेकिन हमारा जो adrenal gland था adrenal cortex था वो इस तरह से condition हो गया यह इस हिस्टेरोइड उसके अंदर चेंजे जागी को continuously glucocorticoise के secretions को लंबे समय तक excess secretion करती रहेंगी और उससे जो symptoms develop होंगी उससे हमनों कहेंगे it is the Cushing's disease तो यह तीन रीजन यहां बताया गया जिसके चलते glucocorticoise के secretion बढ़ जाएंगी और जब glucocorticoise की secretion बढ़ जाएंगी तो उसने नाम देंगे it is the Cushing's disease यह रीजन क्या क्या है अब रिपीट कर लेते हैं कि excessive physical stress या excessive emotional stress या high dose of cardiovascular drug for the longer duration अब हमनों जाने कोशिज करते हैं कि यह जो Cushing's disease है इनका symptoms क्या है जिस्ट उसका पोजीट कि जो हमनों adrenal insufficiency में जो symptoms पढ़ा था उसके just यहां पर deposit हो जाएगा कि जो sodium का reabsorption होगा यहां पर वह रिप्जॉर्शन ज्यादा हो जाएगा जो glucose होंगी glucose का formation ज्यादा हो गया मिशार बॉडी के अंदर जो carbohydrates stored थी वह glucose के फॉर्म में convert हो गई मतलब हमारे blood में और हमारे urine में glucose का level increase हो जाएगा अब जब glucose का level increase हो जाएगा तो naturally जो water है उसका reabsorption भी इंक्रीज होगा और जब रिप्जॉर्शन इंक्रीज होगा तो blood volume क्या हो जाएगी हमारी इंक्रीज हो जाएगी एक बात का हमें जहां लगना है कि हमारी body में जो sodium और potassium के movement होती है वो just एक दूसरे के opposite होती है कि किसी कारण से यहां की रिप्जॉर्शन इंक्रीज होगी तो potassium का of a g या यदि किसी कारण से potassium का reabsorption होगा तो sodium का excreason भी इंक्रीज होगा दोनों wise versa हैं तो आप हम रोंगे कि हैस्टेडी कि पहला पिंट में कि सोडियम का री-अबशॉबर यहाँ प्लाजम akan the sodium का लेविट बर जाएगा और प्लाजम के अनदर सोडियम का लेविट बढ़ेगा तो जो प्लाजमा है उस वहां प्लाजमा है कम हो गया प्लाजिमा के अंदर ऑलकलोसिस हो गई remaining रिपलाजिमा के अंदर जो ब्लड्र वाटर है उसका रिटेंशन जादा हो गया और स्क्राज़ और इसे क्या वालूम में बर गई और जब ब्लडाध वालूम बढ़ेंगी त напुल फिसल भी ईन क्रीज हो जाएगा देज आ वाटर का रीअबिञेशन बढ़ गया तो Blood वॉल्णम बढ़ परेशर भर गया जो Water टो यूरिन का Volume क्या हो जाएगा कंव मोजएगा अब यहां पर क्या होगा कि वॉल्णम की वॉल्णम तो कम हो जाएंगी लेकिन हमें बार-बार urenation की tendency होगी मीन्स जो frequency of urination, चु कि u drinks बनने रहा है और हमël urination की इक्चा हो रही है कि हम urination के प्र piercing्क नहीं होगा, मीन्स को frequency of urination होगी, वो ut kä sadly अब चु कि u pray Üreed donation नहीं नहीं हो रहा है, urine का formation नहीं हो रहा है तो हमें जो फ्यास जो thirst है को thirst भी increase हो जाएगा जो muscles है muscles के अंदर potassium के कमी हो गई तो वहाँ पर भी क्या होगा muscles के अंदर muscles के अंदर weakness आजाएंगी दूसरा जो bones होंगे वो bone weak हो जाएंगे जो skin है वो skin thin हो जाएंगी इसके अलावा और भी बहुत सारे symptoms होंगे कि जो हमारी जो की body में glucose का level बढ़ गया तो उस condition क्या होगा कि हमारी bones होंगी जो भाव बन जाएंगे उसकी proper healing नहीं होगी body के अंदर carbohydrate deposit हो जाएंगी जो हमारी इसके जो neck का portion है वहाँ पे fat deposit हो हो जाएगा और वहाँ पे swelling आ जाएंगी जो abdomen है abdomen area में swelling हो जाएगी हमारे body के अंदर गो कोट का ज्यादा है energy level बढ़ गई तो irritation भी increase होगा और जो energy level बढ़ जाएंगी तो mood swing भी होगा mood मतलब कि कभी हम अचानक depression में चले जाएंगे कभी हम अचानक के stimulation में से ले जाएंगे मिश depression और stimulation होता रहेगा और जो ladies है woman है उनके अंदर जो menstruation cycle होंगी वो menstruation cycle block हो जाएंगी और जो facial hair है वहाँ पे facial hair develop हो जाएगा तो these are the symptoms of the Cushing's disease और यह जो सारे symptoms are just opposite होंगे कि इसके तो additions insufficiency के अब इसे हम लोग इस तरह diagram से समझने की कोशिश करते हैं कि lady है इस lady के अंदर सपोज कर Cushing's syndrome है तिनका आप appearance देख सकते हैं कि body में इस तरह की appearance develop हो जाएगी इसका सबसे पहला symptom होगा कि body body bulky होगा और उसके साथ साथ जो limb है और जो hand है वह हमारी थीन होगी हाथ और पैर पत्ले लहेंगे लेकिन body का जो trunk area है वहाँ पर मोटापा जाएगा जो चेहरा है चेहरा गोल हो जाएगा moon face हो जाएगा तो हम देखते हैं क्या क्या सिम्टम डेवलाप हो रही है तक कहा गया देखते चले हम लो कि इसका अंदर डिप्रेशन हो रहा है हम सिम्टम पर चुकिया हम सिर्फ डाइग्राम से देखने कोशिज कर रहा है कि यहां पर डिप्रेशन हो गया यहां लिखा हुआ बुफैलो हम बुफैलो हम मतलब कि जो neck area है वहाँ पर fat की deposition हो गई जो wounds बन रहे गया कि वह जो female है तो female का अंदर baldness आजाएगी उनका चेहरा गोल हो जाएगा round face हो जाएगा जिसे अदों काते है भी fat deposit हो जाएगा और वह काफी बाहर बल्गी हो जाएगा means body में obesity develop हो जाएगी तो these are the symptoms of the Cushing's disease तो हम लोगने 2 disease study कर लिया main disease है उसका एक का नाम गया था Addison's disease और दूसरे का नाम गया that is the Cushing's disease यही दो main disease थे बाकि जो तीन डीजीज है छोटे छोटे से disease है थोड़ा सा पैसंज हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो लेकिन थोड़ा सा पैसंज रखेंगे आगे का भी हम लोग एस्टेडिक कर लेंगे अच्छी तरीके से जो तीसा डीजीज है उसका नाम है कॉंस ड the mineralocorticoids की यही हमारी बोडी में सिर्फ mineralocorticoids का सिक्रेशन इंक्रीज हो रहा है तो उससे जो सिम्टम्स बोडी में डेवलाप होंगी उसको मनों कहेंगे इद्धा कॉंसे सिंट्रॉम या कॉंसे डिजीज अब यह देखें रिजिन लिखा हुए एक एक्सेश्रिशन अब ड सब्सक्राइब कर दो सकती हैं और लिविंग सेल्स का नंबर बहुत ज्यादा भर गया तो उस कंडिशन में क्या होगा से सिंटरम के सिंटरम क्या क्या होगी उस है उसका सिंटरम समझना बहुत आसान है यदि हमें मिन्यालो कॉर्टिकोर्ड के फंक्शंस के बारे में या तो बहुत आसानी समझ हो सकते हैं कि कौन से seem六 जाघ्लोक्रों से क्या अक्रीज कर सब्सक्राइब लुक्रीज करेंगा पूटासियम का इक्स्रीज करता है और हइड्रोजन अcenturymasा को इंक्रीज करता है ल मिंस्ट ब्लेड के इंदर ये alkalosis produces करेगा blood के pH को increase करेगा अब उसका क्या हो गया कि हमारे पास mineralocorticoids और ज्यादा बहुत ज्यादा गए मिन से जो sodium होगा उसका reabsorption बहुत ज्यादा हो जाएगा तो body में plasma sorry plasma के अंदर sodium level increase हो जाएगी potassium का extrusion होगा तो plasma में potassium level decrease हो जाएगी water का reabsorption होगा तो blood का volume भर जाएगा अब blood का volume भी भर गया और sodium का amount भी जादा हो गया तो नतीज़ा क्या होगा blood pressure आजएगी अब जो भी water kidney में जा रही है वो kidney से water absorb हो जा रही है किदनी के पास water रहनी रही है हमें और और प्यास लएगी मिन जो thirst होगी वो thirst increase हो जाएगी अब चुकि यह sodium level blood pressure भर गया तो हमारे हमेशा सर में दर्द रहेगा muscles के अंदर weakness होगी या muscles में क्रैम पर मैसूस होगा तो इस तरह सर मुने देखा कि जो कौन सींट्रॉम है वो कौन सींट्रॉम क्या-क्या हो सकती है इसको याद करना बहुत असान है इनके सिंटम्स के बारे में भी डिसकर से कर सकते हैं तीसरा आगया अब देखिए हम लोगन दो पार्ट के बारे में इस्टडी कर दिया कि एड्रिनल कॉर्टेक्स का जोना पार्व ट्यकिलडर आ रहे हैं ौडा इस्टरिकोली तेक ता इनके डिसौलडर रहे हैं ॉडी याद आ रहे हो व्याद नाम दतर आई के अदर इस्टरिस हो गई तो, उस कंडिश्न में वहां पे क्यान इवपलीश्ट यह उपलभक्भी तो उसका अनोड़ नाम देते हैं It is the Viralism happen. अब मालूम है की जो जोन रेतिकुलरिस है उसके द्वारा मेल का secondary sex character develop हो जाएगा, secondary sex character क्या हो सकता है, क्योंकि जो आवाज होंगी, वो मेल की तरह horse हो जाएँगी, भारी हो जाएँगी, या heaviness उसके अंदर आ जाएगा, जो woman होंगी, उनके चेहरे पे facial hair का growth हो जाएगा, जो chloritis हैं, उनका जो sexual part है, उनका जो female reproductive organ का जो पार्ट है जो आपर chloritis होती है, उस chloritis की growth हो जाएगी और जो growth हो जाएगी, जो मेल के अंदर जो पेनिस का होता है, उस साइज से उनकी जो chloritis का growth हो जाएगा, और chloritis का साइज पेनिस, हाला कि पेनिस इतना length उसका नहीं होगा, ल से डेपलप जाएंगी जैसे हम देखते हैं कि यह नाइटल एरिया में भी और पूरे बॉड़ी में भी है बढ़ जाएंगी और स्टेज फूर मीं जैसे इसका स्क्रिशन बढ़ता जाएगा वह ऐसे फीमेल के अंदर हेर ग्रोफ इंक्रीज होती चली जाएंगी यह बैक साइड का दिखाया गया कि कैसे उनके बॉड़ी पर हेर ग्रोफ इंक्रीज हो रही है अब देखिया क्लॉराइटिस मेल के अंदर यह नॉर्मल है कि इस तरह की पैनिस का फॉर्मेशन होता है लेकिन जो फीमेल होंगी उस फीमेल का जो पहला पॉइंट है यहां पर हम चला जाएगा मिन्स वो पैनिस की तरह पर है लेकिन फिर भी उनका जो साइज होगा वो इंक्रीज हो जाएगा और यह जो डिसॉर्डर समारी लेडिज के अंदर डेवलाप होंगी तो उसनों का नाम देंगे इट इस दा वैरी लिस्ट अब जैस्टिस का पोचित सब्सक्र अब आते हैं लास्ट हमारा डिजीज है एदी सब्सक्राइब करें कि जो हमारी जो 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 ना रेक्रीज है वो मेल के अंदर फिमल सेक्स हार्मोन के सिक्रिशन को बढ़ा दिया नतीजा कि जो मेल होंगे उस मेल के अंदर फिमल की सेक्टरी सेक्स कारेक्टर्स डेवलाप पर हो जाएंगी अब वो सेक्टरी सेक्स कारेक्टर्स के आप बहुत एक सिंपल है कि उनकी जो मैमरी ग्लैंस में जैसे लेडीज के अंदर मेमरी ग्लेंड्स इनलार्ज होती हैं ब्रेस्ट इनलार्ज होते हैं तो वैसी ही इनलार्जमेंट मेल के बॉड़ी में आ जाएंगी और इस तरह आप डियाग्राफ देख सकते हैं कि हमारा इनलार्जड ब्रेस्ट का है और यह हमारा नॉर्मल ब् इस तरह समों ने कंप्लीट किया ये चैप्टर अप्सोर्स हो रहा है कि मैं इसका पहला जो भाग बनाया था उतना ज्यादा एक्सप्राइशन उसका सर्टिक नहीं हो पाया था थोड़ी से प्रॉब्लम आगे थी जिसको मुझे ब्रेक करना पड़ा मुझे उमीद है कि आपक को कैसा सटिस्प्रेक्शन हुआ और मैं इसलिए आप से ये कॉमेंट ले कर रहा हूं कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आपने पूरे वीडियो को अंत तक देखा मिंस आपको स्टेडी में इंट्रेस्ट है और आप अपने नॉलेज को इंप्रूफ करना चाहते हैं तो यहां अच्छा लगा और आपको सारी पाइंट समझ मिंआ है तक हम एक इंकरेज्मेंट मिले कि मैं यह मेहनत कर रहा हूं जो यह लेबर आपके लिए कर रहा हूं वह आपके लिए काम आ रहे हैं तैंक यू मच य वरे मच ए वर रिमेनिट मी पर सटें लॉंग डूरेशन त Thank you very much.